एलो फ्रेंड्स वेल्कम टू लेजन टीवी दोस्तों उमीद है कि आप सवी स्टूडेंट्स की तैयारी अच्छी चल रही है क्योंकि जो आपका फेस फर्स्ट का रिजल्ट है अब कुछी दिनों बाद डिकलेर कर दिये जाएगा और आपके फेस फर्स्ट के कुछी दिनों स्टार्ट हो जाएगा आपका फेस सेकिंड का प्रोसेस तो आपको फेस सेकिंड के प्रोसेस और रिजल्ट की भी ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा आपकी प्रपरेशन करने के लिए तो अगर आपने अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजी आज इसे आप अपनी तैयारी स्टा यूज कीजिए और जो आपके topics हैं जीडी के या फिर physical examination हैं आप इन सभी की अपनी तहियारी अभी से continue कर दीजिए तो इस वीडियो में आज हम जो जीडी के topics हैं उनके बारे में देखेंगी कौन-कौन से topics आने के समभावना हैं जो की वहाँ पर पिछली बार बुछे गए हैं जो की important topics हैं और जो की इस बार भी आने के समभावना हैं तो मेरे ख्याल से जो महां पर topics पूछे जाते हैं GD में वो सबसे पहले पूछे जाते हैं current topics या फिर technical topics या फिर social topics तो जो current topics हैं उनमें जैसे digital India या फिर बेटी बचाव बेटी पढ़ाव इस तरह के आपके topics आते हैं technical topics में books या फिर internet इंपर अधिकतर आपके topics लगबग आते हैं third number पर है social topic जो की women empowerment और environment कर जो topic है आपके इस पर आते हैं तो जो मेरे पास पिछली बार जो topic आया था वो था books का और internet का यानिके books और internet को combine करेके इसका यूज जो था वो उसके बारे में था तो उसके बारे में पिछली बार आया था और जो मेरे फ्रेंड से उनके पास जो woman का था वो आया था और एक topic आया था मेरे ध्यान रही ही आरा मैं आपको बता दूगा तो ये topics इस तरह से आपके पूछे जाते हैं तो हम important topic देखेंगे जो की important है तो दोस्तों जो आपके important है topic वो ही आप पहले करिए उसके बाद जो भी आपके topics बचते हैं वो आप knowledge के लिए बाद में कर सकते हैं अपनी तयारी के लिए कर सकते हैं लेकिन सबसे पहले आपसे request है कि आप वो ही topics देखिए उन्हें के बारे में आप पढ़ने के कोशिश कीजिए जो की important है तो सबसे पहले देखते हैं कि जो current topics हैं उनके बारे में सबसे पहले number पर है bullet train क्योंकि bullet train का जो समझोता है वो जापान के साथ चल रहा है तो current topic में संभावन है bullet train की second number पर है making India जो की PM Modi द्वारा एक्चल अभियान है जिसमें कुछ भी technical जो समान होता है वो manufacture किया जाता है इंडिया में तो making India भी उमीद है कि आपका आ सकता है third number पर है बेटी वचाव बेटी पढ़ कि हम इसे देख सकते हैं और इसको कहीं भी यूज कर सकते हैं या फिर वोमेन इंपार्यमेंट में भी थोड़ा थोड़ा इसमें लिख सकते हैं यानि कि इसके बारे में हम देख सकते हैं और बेटी यानि कि जो चोटी लड़गे होती है उनके बारे में तो mix करके बेटी दुरा शुरू किया था तो यह पूरंट है कि मुंझे इंस्ट्रूमेंट से जुड़ा हूआ है कि जैसे कि बूक से हो गया फिर सॉचारे हो गया WhatsApp, Facebook, यानि सभी से मतलब जितने भी हम सोच सकते हैं YouTube कहीं से कहीं तक भी आपका इंटरनेट जुड़ा हुआ है तो इंटरनेट को आप किसी भी तरीके से यानि कि किसी भी आप टोपिक में वहाँ पर बोल सकते हैं अगर आप से बुक्स का टोपिक पूछा गया तो भी आप उसमें थोड़े से अपने इंटरनेट के उसमें इशू है वो आप रख सकते हैं सोचल मीडिया के इशू आप इंटरनेट वाले टोपिक में रख सकते हैं तो इसे तरह से आप कहीं भी internet को use कर सकते हैं, तो इसके बारे में आप अच्छे तरीखी से पढ़ लिजे, जहां भी आपको मिलता हो, internet के बारे में, तो उसके बारे में आपको पता होना जरूरी है, तो एक important है ये भी, आपका internet, तो next है books, दूस्तों सारे ही मिल्मोटेंट हैं यह नहीं ऑग सब्सक्राइब़ है सब्सक्राइब है तो next है social media ये भी important है next है science and technology तो science and technology के भी questions sorry questions कह रहा हूँ जो आपके जीडी के topics है वो पूछे जाते हैं तो आपको ये भी कर लेने जरूरी है next है women in India तो women के बारे में फिर girl के बारे में जो आपका topic है जो यानि कि women से जुड़े हुए है वो women in India में आ जाते हैं तो आपको देख लेना जरूरी है women in India का topic बहुत ही अच्छे तरीके से तो इसके बाद environment जो की जरूरी है जो की हमें पता है कि परदूशन बढ़ता जा रहा है तो इसके बारे में भी हमें पता होना जरूरी है ये भी आने के सम्मावन है जो की एक social topic है उसके बाद population ये भी एक social topic है जो की आ सकता है उसके बाद corruption in India ये भी एक important है उसके बाद western culture in India दोस्ते ये जो आपका topic है western culture in India इसके बारे में मुझे पिछली बार जो मेरे exam हुआ था फेस्टू का उसके टाइम पर मुझे काफी कुछ इसके बारे में पता चला था western culture in India के बारे में तो जो भी मेरे फ्रेंड्स थे उन्हों यानि कि उन सब ही ने मुझे बताया था कि western culture in India का जो topic important है यानि कि उन्होंने सभी ने अपनी तयारी कर ली दी तो मुझे ये भी important लगा था western culture in India तो इसमें हम अपनी culture को भी जोड़ सकते हैं यानि Indian culture को भी जोड़ सकते हैं और उसके जो हमारे negative point है फिर positive point है उसको जोड़ करके बता सकते हैं हम western culture से यानि कि हम western culture और Indian culture में दोनों में compare कर सकते हैं western culture in India के topic में तो ये भी important है आप इसके बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए नेक्स दोस्तो इंडियन नीबर्स चाइन एंड पाकिस्तान ये भी आपका important है जो की current का भी topic है और एक social topic है क्योंकि जो भारत के दिक्तर जगड़े होते हैं फिर लड़ाई जगड़े होते हैं भारत के किसी दूसरे देश के साथ वो पाकिस्तान या फी चाइना पाकिस्तान या फी चाइना के साथ में ही होते हैं तो ये भी important topic है इसके बारे में भी आपको देख लेना जरूरी है तो next है दोस्तो games in India तो games in topics हैं games के उनके games in India के topic में तो यही है दोस्तो आपके important topics तो मेरी आप से request है कि अगर आपने अपनी तयारी नहीं की start की है तो अभी से आप अपनी तयारी start कर दीजिए तो यही है दोस्तो अभी के लिए topics तो इसके बारे में और फिर अच्छा नहीं लगता तो जितना short हो अभी के लिए उतना ही ठीक है तो अभी आप के वल इन topics को देख लीजिए और आपके जो तयारी है वो इस तरह से चलने चाहिए कि आप एक दिन में एक या दो topics अराम से देख लिए उसका आपका method होना चाहिए कि आप जो भी अपने topics पढ़ते हैं वो English में पढ़ें यानि कि English to English उन्ने पढ़ने की कोशिस करें और उनके जो आपके meaning है वो तो आप Hindi में ही सोचेंगे लेकिन उसके topic पढ़ने के बाद थोड़ी थोड़ी कोशिस करें उसके बारे में बोलने की तो जो भी आपके अंदर words हैं जो भी आपने सीका जैसे it is, it is, this is, it is, that is उसी को आप जोड़ जोड़ के उस topic के बारे में थोड़ा explain करने की कोशिस कीजिए तो इसी से दोस्तों आपकी जो English है वो improve होगी और आप बिल्कुल वहाँ अराम से बोल पाओगे जीड़ी में अपनी अच्छी अपनी जो है अपना 100% आप दे पाओगे, आपको कोई भी परिशानी नहीं होगी तो आपको रटना नहीं है कि ये word है मैं इसको रटलू बिल्कुल भी कुछ भी रटना नहीं है आप बस उसको understand करने की कोशिस करोगे आप उस topic को समझने की कोशिस करोगे तो यही है बस दोस्तों आज के लिए और कलको में आपको जो वीडियो है कलको भी दूगा आपके जो वीडियो है वो तो daily ही आएंगे बस आप देखते रही है continue आपको कोई भी परिशानी नहीं होनी चाहिए अगर आप दोस्तों आप वीडियो भी नहीं देखते हैं तो कोई बात नहीं है आप वीडियो बिल्कुल मत देखिए लेकिन जो आपकी preparation है उसको आप continue कीजिए आप यहां से मत देखिए तो आप कहीं और से जो आपके topics हैं GD के वो देख लीजिए SRT के अपने questions देख लीजिए कहीं से भी दोस्तों आपको कुछ भी मिलता हो आपको अभी कोई भी risk नहीं लेना है आपको जो phase second का process है कुछी दिनों में start होने वाला है आपके पास मुश्किल से 15-20 से अफिर 25 दिन मुश्किल से हैं दोस्तों तो आप जो आपका time है 20-25 दिन का अगर आपने neutralize कर लिया तो आपको future में कभी कोई परिशानी नहीं होने वाली है क्योंकि 20-25 दिन काफी जादा होते हैं यानि कि एक तरह से दे के तो काफी जादा है और एक तरह से दे के तो काफी कम है तो अगर आपने जो आपके देस्ट चल रहे हैं, इनको कर लिया तो आपके लिये बहुत ही जदा, यानि के काफी बड़े दिन है और आपने इनका ने नईत्री नहीं किया तो आपके लिए बहुत चोटे दिन हैं तो अब देली पनी preparation कीजिए, औरने information के लिए देखते लेजन TV, thank you very much